आज का टॉपिक है what are strong acids and weak acid and what are strong bases and the weak bases. तो पहले हम पढ़ते हैं कि स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड क्या होते हैं। देखो जो स्ट्रॉन्ग एसिड होता है वो आपका कम्प्लीटली आयोनाइज हो जाएगा किसी सोल्यूशन के अंदर, बट जो आपके पास वीक एसिड होगा वो स्लाइटली आयोनाइज होगा। इन आप इसको ऐसे भी ले सक, कह सकते हैं कि जो कम्प्लीटली आयोनाइज हो जाए वो आपके पास स्ट्रॉन्ग एसिड होंगे, बट जो इनकम्प्लीटली आयोनाइज हो रहे हैं these are called as weak acids. ठीक है, तो आपके जो वीक एसिड्स होंगे वो इनकम्प्लीटली आयोनाइज हो जाएंगे, बट जो कम्प्लीटली आयोनाइज होंगे वो आपके पास स्ट्रॉन्ग एसिड्स होंगे। अब आपको मैं इसकी एग्जांपल बताता हूँ। सो ये देखो स्ट्रॉन्ग एसिड क्या होंगे जो कि कम्प्लीटली आयोनाइज हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल एच सी एल ले लें, जब एच सी एल को हम वाटर के साथ ट्रीट कराएंगे तो वो एच पॉजिटिव देंगे और क्लोरीन देंगे, इट मीन्स ये कम्प्लीटली आयोनाइज हो गए हैं। बट जब हम वीक एसिड ले लेंगे, कोई वाटर से ट्रीट कराएंगे तो ये कंप्लीट आयोनाइज नहीं होंगे, मीन्स कंप्लीट ये प्रोडक्ट नहीं बनेगा। जो बैक एरो ये बता रहा है रिएक्शन बैक हो सकती है, मतलब इसका मतलब ये है कि एक ऐसा पॉइंट आया जब तक वो आयोनाइज हो रहा है, पर उसके बाद एक ऐसा पॉइंट आ जाएगा जब ये आयोनाइज होने बंद हो जाएंगे, तो it means back reaction clear. इसका मतलब है कंप्लीट, इस एरो का मतलब है कि वो कम्प्लीटली आयोनाइज हो चुके हैं। बट यहाँ पे एरो, इस पहले एरो लगाया ये था कि वो आयोनाइज हो रहे थे, बट एक ऐसा स्टेप आया जब वो आयोनाइज होना बंद हो गए तो उन्होंने बैक एरो लगा दिया। तो इट मीन्स जब भी डबल एरो आएगा इट मीन्स वो कंप्लीट आयोनाइज नहीं है, बट जब भी ऐसा एरो आएगा वो कंप्लीट आयोनाइज होंगे। एक और डेफिनेशन फिर से देखते हैं। Strong acid is acid which is completely ionized in the aqueous solution, और वीक एसिड है वो कि पार्शली या फिर इनकम्प्लीट आयोनाइज हो गए इन एक्वस सोल्यूशन। यहाँ पे एक्वस सोल्यूशन का मतलब है कोई ना कोई सोल्यूशन चाहिए जिसके अंदर हम चेक करेंगे कि वो कम्प्लीटली वो स्ट्रॉन्ग एसिड है वीक बेस है। तो ये है आपका कंप्लीट चार्ट। मैं आपको अब इसमें से बता देता हूँ कि आपके स्ट्रॉन्ग एसिड्स कौन कौन से वीक एसिड। अभी हमने दो ही पढ़े हैं, तो आपने मेन मेन एग्जांपल्स याद रखने कि कौन कौन से स्ट्रॉन्ग एसिड है, कौन कौन से वीक एसिड है। तो स्ट्रॉन्ग एसिड में आप याद रखेंगे हाइड्रोजन ब्रोमाइड, हाइड्रोजन क्लोराइड याद रखना, नाइट्रिक एसिड याद करना, सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करना। ये चलो ये भी रहने दो, आपने आपको ये, ये वाले तीन आपको पता होना चाहिए कौन कौन से, ठीक है। एक हाइड्रोजन क्लोराइड एसिड, एक नाइट्रिक एसिड और एक सल्फ्यूरिक एसिड। अब नेक्स्ट आता है वीक एसिड। वीक एसिड भी पढ़ लिया जो कि पार्शियली या फिर इनकम्प्लीट आयोनाइज होंगे। उसमें से आपने याद रखना एक एसिटिक एसिड याद रख लेना, एक आपने याद करना है एक हाइड्रोजन साइनाइड याद रख लेना, ठीक है। तो आपको ये दो एग्जाम्पल्स पता होना चाहिए इसके अंदर कौन कौन से मैंने कहे, एक मैंने कहा एसिटिक एसिड, एक हाइड्रोजन साइनाइड। अब हम पढ़ेंगे स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस। वही डेफिनेशन है, सेम डेफिनेशन आ जाएगी। क्या होता है स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस, यही है कि एक स्ट्रॉन्ग बेस क्या होता है जो कि कम्प्लीटली आयोनाइज हो जाएगा एक्वा सोल्यूशन के अंदर, बट जो आपके पास आएगा वीक बेस होगा वो Ionize only slightly in aqueous solution, it means वो इनकम्प्लीटली आयोनाइज होगा या पार्शियली आयोनाइज होगा। फॉर एग्जांपल सोडियम हाइड्रोक्साइड की बात करेंगे, जब हम इसको वाटर से ट्रीट करेंगे तो ये कंप्लीट आयोनाइज हो रहा है, क्योंकि ये एरो ये रेफर कर रहा है, इट मीन्स सोडियम हाइड्रोक्साइड एक स्ट्रॉन्ग बेस है। बट जब हम बात करेंगे अमोनिया की, जब इसको वाटर से ट्रीट करेंगे तब पहले तो ये रिएक्शन हो रही है, आयोनाइज हो रहा है, बट एक ऐसा स्टेप आएगा जब आयोनाइज होना बंद हो जाएगा, देन हम एरो ऐसे लगा देंगे। क्लियर है? तो ये वीक बेस जो कि पार्शली आयोनाइज या इनकम्प्लीट आयोनाइज होगा। को याद रखने की ट्रिक ये है कि जब आपका हमारा एरो ऐसे होता है तो इट मीन्स वो कंप्लीट आयोनाइज हो रहा है, जब हमारा ऐसा एरो होगा इट मीन्स वो इनकम्प्लीट आयोनाइज हो रहा है। इट मीन्स जो ऐसा एरो होगा तो इट मीन्स जो आपका एसिड और बेस है वो स्ट्रॉन्ग होगा, और जब आपका एरो ऐसे होगा इट मीन्स जो आपका रिजल्टेंट एसिड और बेस है वो वीक होगा। अब हम स्ट्रॉन्ग बेस की और वीक बेस की एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो देखो, तो ये स्ट्रॉन्ग बेसिस हैं सारे, नीचे वीक बेसिस है। मैं मेन मेन बताऊंगा आपने कौन कौन सी याद रखनी है। सोडियम हाइड्रोक्साइड याद रखो, ये स्ट्रॉन्ग बेस है। देन पोटाशियम हाइड्रोक्साइड भी स्ट्रॉन्ग बेस है। देन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी स्ट्रॉन्ग बेस है। और अब आपकी आती है वीक बेसिस की बारी, तो वीक बेस आपने याद रख ले हैं कि अमोनिया और एक, एक अमोनियम हाइड्रोक्साइड N H four O H, ये आप सिंपल सा याद रखना, ठीक है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड याद रख लेना एन एच फोर ओ एच, और नीचे से भी कोई याद रख लेना आपने, फॉर एग्जांपल सोडियम बाइकार्बोनेट याद रख लो, चलो ठीक है। तो ये वाले आपने कौन कौन से कहे मैंने, स्ट्रॉन्ग बेस में आपने याद रखना है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और potassium hydroxide, then sodium hydroxide. And similarly in weak base एक अमोनिया, एक सोडियम बाइकार्बोनेट, एक अमोनियम हाइड्रोक्साइड एन एच फोर ओ एच, ठीक है। Thank you.